नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सब परिवार मां के दरबार पहुंचे Cm Hemant. राजधानी Ranchi सहित पूरे Jharkhand में दुर्गा पूजा की धूम है। अधिकांश पूजा पंडाल के पट खुल चुके हैं, जिस वजह से पंडालों में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ने लगी है। गुरुवार शाम मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने परिवार के साथ कई पूजा पंडाल का भ्रमण किया और इस दौरान इसका उद्घाटन कर पूजा अर्चना की। बता दें, सबसे पहले मुख्यमंत्री आरआर स्पोर्टिंग क्लब पूजा पंडाल रातू रोड पहुंचे, जहां इसका अनावरण किया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने मां दुर्गे के दरबार में शीश नवाकर राज्य की उन्नति, सुख, समृद्धि और शांति की कामना की। रातू रोड के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हरमू पंच मंदिर पूजा पंडाल पहुंचे और इसका उद्घाटन किया। वहीं मां दुर्गे के दरबार में पत्नी कल्पना सोरेन के साथ पहुंचे मुख्यमंत्री ने इस मौके पर न केवल पूजा अर्चना की बल्कि पूजा पंडाल की भव्यता देखकर काफी खुश हुए। यहां उन्होंने तस्वीरें भी खिंचवाई है। पहली बार एक मजदूर को मिली संवैधानिक पद की जिम्मेदारी, रघुवर दास। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने उड़ीसा का राज्यपाल बनाए जाने पर गुरुवार को खुशी का इजहार किया और कहा कि भाजपा ने नई जिम्मेदारी सौंपी है, वह भी जगन्नाथ बाबा के दरबार वाले राज्य में। मैं बहुत ही भाग्यशाली हूँ। टाटा स्टील में मजदूरी करने वाले एक मजदूर को आज संवैधानिक पद की जिम्मेदारी मिली है। इसके लिए उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के प्रति आभार जताया। बता दें, वे गुरुवार को अपने एग्रीको स्थित आवास पर पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि Jharkhand और उड़ीसा दोनों की संस्कृति एक है और दोनों भरपूर खनिज संपदा से भरे राज्य हैं। उड़ीसा के मुख्यमंत्री लगातार उड़ीसा के विकास के लिए काम कर रहे हैं। संवैधानिक पद राज्यपाल का दायित्व निभाते हुए वे सरकार के साथ मिलकर उड़ीसा को विकसित की नई ऊंचाइयों तक पहुंचाएंगे। 40 करोड़ के शराब घोटाले के आरोपी Yogendra arrest. Money laundering case में ईडी ने योगेंद्र तिवारी को गिरफ्तार कर लिया है। शराब घोटाला मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने कार्रवाई की है। आपको बता दें कि यह शराब घोटाला करीब 40 करोड़ का है। गुरुवार को ईडी ने योगेंद्र तिवारी को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि इस मामले में ईडी योगेंद्र तिवारी से पहले भी पूछताछ कर चुकी है। Jharkhand शराब घोटाले के आरोपी योगेंद्र तिवारी पिछले दिनों पूछताछ के दौरान ईडी के सवालों से बचने की कोशिश करते रहे। शराब के व्यापार से जुड़े मामले में उन्होंने सही सही जानकारी नहीं दी थी। हालांकि उन्होंने यह स्वीकार किया था कि वर्ष 2021-22 में उन्हें शराब के थोक व्यापार का ठेका मिला था।
गोवा में अपना जौहर दिखाएंगे Jharkhand के खिलाड़ी। गोवा में 25 अक्टूबर से होने वाले सैंतीसवीं राष्ट्रीय खेल में Jharkhand के खिलाड़ी जौहर दिखाने के लिए 21 अक्टूबर को Ranchi से रवाना होंगे। इस राष्ट्रीय खेल में 28 राज्यों और 8 केंद्र शासित प्रदेशों की टीम भाग लेगी। बता दें 26 अक्टूबर से 9 नवंबर यानी 15 दिनों तक इसका आयोजन होगा। उद्घाटन 25 अक्टूबर को होगा। इधर Jharkhand सरकार के खेल कूद एवं युवा कार्य विभाग तथा Jharkhand ओलंपिक संघ के संयुक्त तत्वाधान में मलखम्ब खेल के लिए टीम का चयन कर लिया गया है। बंगीय संस्कृति परिषद उच्च विद्यालय सेक्टर दो धुरवा Ranchi में राष्ट्रीय खेल के अंतर्गत मलखम्ब खेल का विशेष प्रशिक्षण शिविर का आयोजन 30 सितंबर से 20 अक्टूबर तक आयोजित किया गया। इस प्रशिक्षण शिविर में 12 पुरुष एवं 12 महिला, तीन प्रशिक्षक, एक टीम प्रबंधक तथा एक मसाजर शामिल हुए हैं। अलग रह रही पत्नी के गुजारा भत्ता पर हाई कोर्ट की टिप्पणी। पारिवारिक विवाद और गुजारा भत्ता से संबंधित एक मामले की सुनवाई करते हुए Jharkhand हाईकोर्ट ने अहम टिप्पणी की है। कोर्ट ने कहा है कि पारिवारिक विवाद के चलते अलग रह रही पत्नी का भरण पोषण पति का कानूनी और नैतिक दायित्व है, लेकिन इसके नाम पर पति पर इस तरह बोझ भी नहीं डाला जाना चाहिए कि शादी उसके लिए सजा बन जाए। जस्टिस सुभाष चंद्र की कोर्ट ने धनबाद फैमिली कोर्ट के एक आदेश के खिलाफ दायर की गई एक याचिका पर सुनवाई करते हुए यह टिप्पणी की है। फैमिली कोर्ट ने अलग रह रही पत्नी के लिए गुजारा भत्ता के तौर पर प्रति माह चालीस हजार देने का आदेश दिया था। बता दें, हाई कोर्ट ने पूरे मामले की सुनवाई के बाद इस रकम को घटाकर पच्चीस हजार रुपये प्रति माह तय करने का आदेश दिया है। Ranchi के इटकी में अपराधियों ने तीन को मारी गोली। राजधानी Ranchi में दुर्गा पूजा की सुरक्षा को धत्ता बताते हुए इटकी इलाके में अपराधियों ने तीन लोगों को गोली मार दी है। जानकारी के अनुसार इटकी थाना क्षेत्र के गढ़गांव में तीन युवकों दीपक सिंह, भोमा सिंह और नरेश नाम के युवकों को अपराधियों ने सरेआम गोली मारी है। बताया जा रहा है कि तीनों जमीन कारोबारी हैं। तीनों को घायल अवस्था में इलाज के लिए निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया। बताया जा रहा है कि दीपक सिंह शिवसेना से भी जुड़े हुए हैं। मिली जानकारी के अनुसार इटकी के गढ़गांव के रहने वाले दीपक और भोमा सिंह इटकी के भंडरा निवासी नरेश के साथ गुड़गांव चौक के पास एक दुकान के बाहर बैठे थे। इसी दौरान तीन बाइक पर सवार छह अपराधी मौके पर पहुंचे और दीपक, भोमा और नरेश को निशाना बनाकर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। पंकज मिश्रा की जमानत याचिका खारिज। साहेबगंज में पत्थरों के अवैध खनन मामले में करोड़ों रुपए से अधिक की अवैध कमाई करने वाले पंकज मिश्रा की मुश्किलें कम होती नहीं दिख रही है। कोर्ट ने पंकज मिश्रा की जमानत याचिका खारिज कर दी। आपको बता दें कि पंकज मिश्रा के वकील ने जमानत याचिका दायर की थी, जिसके बाद उन्नीस अक्टूबर को Ranchi के पीएमएलए कोर्ट में जमानत पर सुनवाई हुई। दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद ईडी की विशेष न्यायाधीश ने आरोपी पंकज मिश्रा की जमानत याचिका खारिज कर दी है।
ईडी की ओर से पंकज मिश्रा के खिलाफ केस दर्ज करते हुए कोर्ट को बताया गया था कि साहेबगंज में अवैध पत्थर खनन, मनी लॉन्ड्रिंग और ट्रांसपोर्टेशन के जरिए अवैध कमाई की गई है, जिसका सबूत ईडी के पास है। गिरिडीह दुर्गा पूजा में सोशल मीडिया पर पैनी नजर। दुर्गा पूजा में विधि व्यवस्था पूरी तरह से दुरुस्त रहे, इसे लेकर डीसी नमन प्रियेश लकड़ा और एसपी दीपक कुमार शर्मा ने महत्वपूर्ण बैठक की है। इस बैठक में जिले के सभी पदाधिकारी मौजूद रहे। इस बैठक दोनों वरीय पदाधिकारियों ने सभी पूजा पंडालों में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम करने, पंडालों में समुचित लाइट की व्यवस्था, एंट्री और एग्जिट के लिए समुचित रास्ते, पंडाल के समीप वाहन पार्किंग न हो ऐसी व्यवस्था को सुनिश्चित करने का सीधा निर्देश दिया है। बता दें, बैठक में डीसी ने सबसे पहले क्रमवार सभी अनुमंडल, प्रखंडों व थानों से जिले में दुर्गा पूजा विधि व्यवस्था से संबंधित तैयारी के बारे में जानकारी ली है, जिसमें सभी पदाधिकारी के द्वारा बताया गया कि शांति समिति, पूजा पंडाल समितियों के साथ भी बैठक हो चुकी है। Jharkhand में दस हजार अतिरिक्त बल तैनात। Jharkhand में दुर्गा पूजा और आगामी पर्व त्यौहार को लेकर सुरक्षा बलों की तैनाती हर जिले में कर दी गई है। पुलिस मुख्यालय ने सुरक्षा की पुख्ता व्यवस्था करने के लिए Jharkhand के 24 जिले में करीब दस हजार अतिरिक्त पुलिस बल प्रदान किए हैं। Ranchi, हजारीबाग और जमशेदपुर में बम निरोधक दस्ते की टीम को भी तैनात किया गया है। सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों को मुख्यालय के द्वारा निर्देश दिया गया है कि वह शहर की निगरानी इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस के जरिए करे। बता दें, Jharkhand पुलिस के प्रवक्ता सह आईजी अभियान अमोल वी होमकर ने बताया है कि पुलिस मुख्यालय के स्तर से 24 जिलों में पर्व त्यौहार को देखते हुए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए। सभी जिलों को पर्याप्त बल उपलब्ध करवा दिया गया है। Ranchi स्मार्ट सिटी में बनेगा अपोलो हॉस्पिटल। राजधानी में धुर्वा के स्मार्ट सिटी क्षेत्र में अपोलो अस्पताल बनने का रास्ता साफ हो गया है। लगभग 2.75 एकड़ भूमि पर हॉस्पिटल का निर्माण किया जाएगा, जिसके लिए भूमि पूजन राज्य स्थापना दिवस के मौके पर 15 नवंबर को होगा। गुरुवार को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की मौजूदगी में सीएम आवास पर Apollo hospital enterprises limited Chennai और Ranchi नगर निगम के बीच सब लीज डीड पर हस्ताक्षर हुआ। सब लीज 45 वर्षों के लिए किया गया, जो भविष्य में कार्य की गुणवत्ता को देखते हुए बढ़ाया जा सकता है। यहाँ लगभग 2.75 एकड़ जमीन पर 250 बेड वाली मल्टी सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल का निर्माण होगा। भाजपा ने रघुवर दास को भरी जवानी में बना दिया आडवाणी। Jharkhand राज्य के पहले गैर आदिवासी मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास को उड़ीसा का राज्यपाल बनाए जाने के बाद से उन्हें बधाई मिलने का सिलसिला जारी है। भाजपा और आजसू नेता जहां उन्हें बधाई दे रहे हैं, वहीं विपक्षी पार्टियों ने नेता उन पर तंज भी कस रहे हैं। इन सब के बीच कांग्रेस नेता बंधु तिर्की ने रघुवर दास को लेकर अपनी भड़ास निकाली।
वहीं झामुमो ने उनकी तुलना लाल कृष्ण आडवाणी से की है। साथ ही बीजेपी को ओबीसी विरोधी भी करार दिया। दरअसल पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को उड़ीसा राज्य का राज्यपाल बनाए जाने को लेकर प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में पूछे गए सवाल पर बंधु तिर्की ने दो टूक सुनाई है। उन्होंने कहा है कि मैं रघुवर दास को बधाई क्यों दूं? बंधु तिर्की ने आगे कहा है कि उसने हमें तीन तीन बार जेल भिजवाया, मुझे सजा कराया, उस आदमी को मैं क्यों बधाई दूं? मेरे लिए तो अच्छा ही हुआ है। बंधु तिर्की ने कहा है कि Jharkhand में रघुवर दास का कुछ नहीं बचा था, इसलिए उन्हें इधर शिफ्ट किया गया है। Jharkhand के खिलाड़ी बनेंगे पीजीटी शिक्षक। राज्य में खेल और खिलाड़ियों को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार ने सरकारी नौकरियों में विशेष आरक्षण के प्रावधान किए हैं, जिसके तहत जल्द ही कई खिलाड़ी पीजीटी शिक्षक के रूप में दिखाई पड़ेंगे। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ऑनलाइन परीक्षा आयोजित किए जाने के बाद उनके रिजल्ट को अंतिम रूप देने की तैयारी की जा रही है। राज्य के प्लस टू स्कूलों में बहाल होने वाले विभिन्न विषयों के करीब इकतीस सौ बीस शिक्षकों की बहाली होगी, जिसमें पचपन खिलाड़ियों के लिए आरक्षित है। यदि इन पदों पर सरकारी प्रावधान के अनुरूप योग्य खिलाड़ी मिल जाते हैं तो इनका चयन का रास्ता साफ हो जाएगा। Jharkhand में सुखाड़ जैसे हालात, सीएम को चिट्ठी। राज्य के 24 में से 17 जिलों में सामान्य से कम वर्षा और मानसून के शुरुआती महीने में वर्षा नहीं होने से उपजे हालात का व्यापक सर्वेक्षण कराकर किसानों के लिए जल्द राहत की घोषणा करने की मांग कांग्रेस ने मुख्यमंत्री से की है। Jharkhand सरकार समन्वय समिति के सदस्य और राज्य कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने कहा है कि वर्ष 2022 में राज्य में पड़े भयावह सुखाड़ के बाद 2023 में भी हालात अच्छे नहीं हैं। बंधु तिर्की ने मुख्यमंत्री को लिखे पत्र में कहा है कि इस वर्ष भी बहुत कम वर्षा होने की वजह से Jharkhand के किसानों और ग्रामीण परिवार की स्थिति बेहद खराब हो गई है। राज्य समन्वय समिति के सदस्य और पूर्व मंत्री बंधु तिर्की ने कहा है कि जिन किसानों ने किसी तरह अपनी पूंजी लगाकर धान की रोपनी कर ली, उनकी भी फसल बर्बाद हो गई है। त्योहारों में नहीं होगी बत्ती गुल। Jharkhand के सबसे बड़े विद्युत उत्पादक संयंत्र तेनुघाट विद्युत निगम लिमिटेड को गुरुवार से कोयले की आपूर्ति सामान्य हो गई है। गुरुवार को सीसीएल ने टीवीएनएल को दो रेल कोयले की आपूर्ति की है। इससे बंद पड़ी यूनिट संख्या दो से आपूर्ति शुरू हो गई है। उल्लेखनीय है कि कोयले की कमी के कारण एक यूनिट बंद हो गई थी। गुरुवार को ऊर्जा विभाग के अपर मुख्य सचिव अविनाश कुमार ने सीसीएल प्रबंधक को कड़ी फटकार लगाई। स्पष्ट कहा है कि अगर राज्य में कोयले के कारण बिजली संकट हुआ तो सीसीएल जिम्मेदार हुआ। वहीं अपर मुख्य सचिव की फटकार के बाद सीसीएल प्रबंधन हरकत में आ गया। उन्होंने कहा है कि हर हाल में सीसीएल कोयले की आपूर्ति करे, त्यौहार के समय बिजली की समस्या नहीं होनी चाहिए। सीसीएल प्रतिदिन दो रैक कोयले की आपूर्ति करेगा। टीवीएनएल के अधिकारियों ने बताया है कि फिलहाल दोनों यूनिट से 320 मेगावाट के करीब बिजली उत्पादित हो रहा है।
पॉलिटेक्निक आईटीआई में भर्ती के लिए आवेदन की तारीख बढ़ी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित होने वाली Jharkhand इंटरमीडिएट स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने के लिए अब 2 नवंबर से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। पहले इस परीक्षा के लिए 20 अक्टूबर से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाने थे। आयोग ने गुरुवार को ऑनलाइन आवेदन की विभिन्न प्रक्रियाओं का संशोधित कार्यक्रम जारी किया। इसके तहत परीक्षा में भाग लेने के लिए अब ऑनलाइन आवेदन को 2 नवंबर से 1 दिसंबर मध्यरात्रि तक भरे जाएंगे। श्री राम मंदिर दर्शन के लिए गांव-गांव में निमंत्रण देंगे स्वयंसेवक। हिंदू समाज के सालों के संघर्ष के बाद अयोध्या में भगवान श्री राम का भव्य मंदिर तैयार हो रहा है। नवनिर्मित मंदिर में अपने भगवान राम को देखने के लिए देश ही नहीं बल्कि विदेश के भी करोड़ों राम भक्त आतुर हैं। संभवतः अगले साल 22 जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में प्राण प्रतिष्ठा होना तय है। प्राण प्रतिष्ठा के बाद मंदिर को देखने और भगवान श्री राम के दर्शन के लिए घर घर निमंत्रण देने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, आरएसएस और विहिप सहित सभी अनुषांगिक संगठनों के कार्यकर्ता पहुंचेंगे। धन्यवाद।